नमस्कार स्वागत आप सभी का इंडिया फर्स्ट के खास प्रोग्राम डिबेट फर्स्ट में भोपाल नगर नियम की बैठक एक बर फिर हंगामे की भेट चड़ गई असल मुद्दों पर चर्चा न करकर तमाम मुद्दों पर चर्चा की जाती है हंगामा होता है नारे लेकिन जनता की समस्यां उपर किसी प्रकार की ना तो चर्चा की जाती है ना उस पर कोई कारवाई की जाती है और ब्रश्टा जैसे बड़े मुद्दों पर तो कहीं पर भी उंगली तक नहीं रखी जाती है यह क्या वज़े है जिसकी वज़े से ना केवल बीजेपी बल्क क्या वज़े के असल मुद्दों पर चर्चा नहीं की जाती है इस तमाम मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे अपने खास च्रो डिबेट फर्स्ट में और एक खास पैनल हमार साथ इस समय स्टूडों पर मौजूद है तो चलिए शुरू करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आतिक करम अन्य करते हैं हाली मैं जब बारी शाही तो पूरा शहर जो है जो नाले उफन उफन कर सामने आ रहे हैं लेकिन आपके मापार जो हमार जो है वह कारिवाई फिर भी नहीं होती है अब चाहिछा की जीए जिसमें अहम मुद्डे जो है डिसकस किया जाने चाहिए व बिंदु बार आप मुझसे पूछिए आप में चीज क्या रहा परीसत का सवाल परीसत में आपने बोला कि एहम मुद्दे वनता है कांग्रेस पारसद दल बिपक्ष में हमारे इनको जाना चाहिए अध्यक्स के पास अपना ग्यापन देना चाहिए कि इन पुद्धों को आप एजेंडे में सामिल करो अगर यह लोग जब तक पहल नहीं करेंगे तो नगर निकम का काम है नगर निकम को अपनी दुकाने बेचनी संपत्ति कर अरजित करना है और बहुत सारे प्रस्ताब है वो नगर निकम में आते हैं जब तक कांग्रेस पारसद दल खुद नहीं जाएगा कि इन प्रस्ताबों को आप एजेंडे में परिस्त में लाईए तो क्यों सामिल नहीं होंगे तो आप भी तो पारशद हैं अब जन्ता के प्रतिनी दी हैं जब तक कॉंगरेस मतला कांग्रेस कहने पर ही काम करते हैं नहीं नहीं हम लोग अपना काम स् अधिकारी तो उन पर कारवई की उनको अठा दिये गाया इस किसको अठाए सर आप अप लगाने पर हम किसी नहीं हम आरूब लगने पर हम कि आज गिरिश शर्मा जी है राजस्कटी पर हम पर कोई आरूब लगा देगा बिने तत्यों के साथ तो आप अपने पत से कि होती है छिर्फ हंगामों में ही घवर जो है निकल के आती इक हंगामा किए जंता के सोलक होदी है नहीं मेरा चौराए के नाम रखने का है यह नाम की राजनीती करने का जो सिस्टम शुरू हुआ वो कही ना कहीं इस परिश्ट के कारिकाल में शुरू हुआ है पिछली परिश्ट हमारी कॉंग्रेस की थी और सारे बड़े मुद्दे सारे बड़े उशु चाहे भोपाल में नर्मदा जल लाना हो गरीबों को आवास देना हो जवाला नेरू अर्बन रिनुवल मिशन के तहट बहुत सारे आवासों का निर्माल कराना हो ब्याटियस जैसे बड़े कालडोर को आगे बढ़ाना हो निश्यत तोर पर आव जन्मानस की जो सुविदाओं की बात करें जो आज शेहर में इंफ्रस्ट्रक्टर दिख रहा है वो कहीं न कहीं उस पिछली परिशत की देन है और आज की परिशत में आज बात करें तो आप ज परिशत को पांच मिनिट या साथ मिनिट के एजेंडरे में पूरा करके परिशत चोल के भाग जाते हैं तो जन्ता से जोड़े मुद्दों से मूच मुच चुराकर भागना कहीं कहीं की नियती में आ चुका है और आज कोई मुद्दा अगर आया भी था तो जैसे आज की प बढ़ाकर अप्टिस परसंट के दायरे मुझमननें को में बीच में रूखना कर बाजपा पार्शाद जलने बाजपा पार्शाद के पार्शादों को करना था बाजपा पार्शाद दलने उसका वरोथ किया और हमने उस प्रस्ताब को बाजपा पार्शाद दलने उसका वरोथ किया वापस किया किसको वापस किया अरे आज पिक्चर देखने जाने के लिए आप अपने परिवार के साथ जाएंगे सो रुपे की टिकेट मिलती थी उस पे अठारा परसेंट जी एस्टी लगाकर एक सो अठारा की होती थी आज पंद्रा रुपे और बढ़ गए तो वह तो वह तो बाहर नहीं है ना कि प्रवाल जी आपको नहीं लगता है कि एक कई अहम मुद्ध है जो अभी ग्रीज जी बता है राजेश जी बता रहे एक तस्वीर पर में आप से विचार जाओंगा पत्री का बहुती प्रतिश्रित अखबार एक बड़ी तस्वीर आज उन्होंने छापी किस तरह से जो खा अगे बढ़ता जा रहा है रिटेनिंग वॉल भी जो है वो कहना कि अतिकरमन का जर्या बन गई है इतने मुद्धे पर चर्चान ना करके उस पर कारवाई ना करके सिर्फ हंगामे की राजनीती की जा रही है बिल्कु सही का आश्यों आपने जिस तरह से भौपाल को जो महा जीवन रेखा है वाडर वाडी इसको बड़ा तलाब करते हैं जिस पर हमको बड़ा गर्व है वो कहीं नहीं आज जो है वो इसकी ऊपर एक जो आतिकमों का साया मेंड़ा रहा है निश्चित रूफ से भौपाल वासियों को चंता का विश्य है राजे जी कितने बड़ी बा जिला कलेक्टर भौपाल ने उस जगे का निरिच्ण किया वहां पर प्रिभारी मंत्री भी गए थे कुछ समय पहले और उस पर जल्दी कारभाई आठाया जाएगा और हमारे जो बड़ा तलाब हमारे भौपाल सेहर की जीवन रेखा है पानी की उसको बहुत से जल्से जल् अगली परिशत के पहले उसको जरूर अठाएंगे कितने ही रसूगदारों के अतिकरमण हैं आप खुछ जानते हैं राजे जीवा पर और तमाम जो हमारा जो पूरा को पूरे जो तलाब है उसको एक बड़े नीजी अस्पतालने घेर लिए उसको कैश्मेंट एरिया को तमाम जितने हमारे मेरीज गार्डन्स हैं बैरागर की कि सरकार भी आते के हैं कारवाई को करनी है कब करेंगे शरकार हमारी मानिया हमारे सम्मेदन सिल मुखमंत्री सिवराज जनता की हितुं में सारे कारे कर रहे हमारे लोग्त प्रिये महापौर अलुक सर्माजी 18 गंटे वरकींग करते हैं जनता के बीच में रही आपकी एकेश प्रवाल जी एक सवाल आप से में लेना चाहेंगे जब भी नगणियम परिष्ट की बैठाक होती है आप एक वरिष्ट पत्रकार है आप अंदाजा लगा लेते होंगा कर्मी का समय होगा तो कॉंग्रेसी जो है मतका फोड़ेंगे यह खबर बनेगी अगर बारिश का समय होगा तो साथ देखिए नाला है यह गंदगी यह कुछ नहीं क्या यह खबर बनेगी और यह कोई भी नए अगर को काम चालू होगा तो बोले साब इसमें व्रश्टा चारे लेकिन उसमें कारवाई क्या होती है पानी की वैस्ता की गई पुष्य दूरूप से भॉपाल की जंता का में कह सकता हूं बड़ा दुख के साथ के दुरभाग है कि जिनकी सरकार प्रदेश में हैं जिनकी सरकार कैंद्र में और जिनकी भाहुमत के सरकार नगर नियम में वो कुछ नहीं कर पा रहे है उनको धरने बेठना पड़ रहा है यह एक हास इस पर इस्तिधी जो बन रही है इसके लिए दोशी कौन है इसके लिए दोशी वो हुक्मरान है जो लंबे समय से बेठे हुए क्यों नहीं बन पाता माश्टर प्रान भुपाल के अंदर काफी लंबे समय समय से माश्टर प्रान की बात होती माश्टर प्रान नह कारवाई की बात होती है अरे यह तो तयारिया को पहले से करके रखने चाहिए थी क्यों नहीं कर पाते हैं और आपको लगता है इसमें विपक्ष की भी मिली भागता है सकता प्रूप से की जो नियाई की बात होती थी अपने पक्ष में करने के लिए उनको तरह तरह के प्रलोबन देते हैं तुमारा ये काम हो जागा वह काम हो अल्ला होता है अपस में गुडवाई इतनी जादा बढ़ गई है कि संवज मीला था को बात पकार अगर इसका है बड़ा सिंडिकेट है गिरीज जी जब एक घोटाले को जागर वा ता गाड़ियों का मैं आपसे बात कर रहा हूं उसमें सिर्फ भाजपा पारशदी नहीं उसमें कॉंग्रेसी पारशदों की नाम ते जो गाड़ी का बेजा जो है इस्तमाल कर रहे थे क्यों नहीं आरोप ल है इसका अंतराश्ची महत्व की साइड है इसमें कुछ भी डवलप्मेंट करने के लिए आपको पहले परियावरण और फॉरस्ट की एनोसी लेनी जरूरी है सेंट्रल की आपने वहां आठ करोड रुपे की रिटेनिंग वाल अतिक्रमन को बढ़ावा देने के लिए लोग है और वही मुख्य मंत्री ततकालीन मंत्री बावुलाल गौर जी उनकी बहु कृष्णा गौर जी मेर के करे हुए काम को बोलते हैं अभी आठ करोड रुपे की रिटेनिंग वाल को तोड़ दो इसके बात फिर वहां एक बड़ी मल्टिनेशन कंपनी का आज भी तलाप खो सब्सक्राइब को तोड़ेंगे और इसके बाद किसी मेरेज गार्डन से सुई के बराबर कोई कारवाई नहीं होती है यह कौन सा सिस्टम चल रहा है मैंने रेरा जैसा मामला उठाया जैसे आप प्रवाल जी ने बात करी कि बोपाल सहर का मास्टर प्लान नहीं है हम दोजा के सर्वेस आपने जो बात कही कि लोग डूब गए बच्चा बह गया बहुत सारे लोग नाले में पानी भर गया सर्फेस वाटर ड्रेन की डीपी आर सो करोड से शुरू होती है अठारा सो करोड पर समात होती है उस डीपी आर को बनाने के लिए बड़ी मल्टी नेशनल लिए डिली से एक रुप्या नहीं आता, अब कैसे अच्छे दिन की सरकार, कौन सी मोधी की सरकार, कौन सी स्मार्ट सिटी, स्मार्ट सिटी का सिर्फ धोल बजाया गया न्यू मार्केट के एक कोने वाले हिस्से को डवलप करना बोपाल शेर को स्मार्ट करना नहीं हो सकता आज बोपाल को री डेंसिफिकेशन की जरुवत थी आप पूरे शेर की सीवेज वहस्ता को स्मार्ट करते आप पूरे शेर के नालो के चेनलाइजेसन को स्टमाट करते आप पूरे शेर की स्टीट लाइट को स्टमाट करते आप बड़े तलाप जो हमारी वाटर बोड़ी है राजा भोज ने किस जवाने में कलपना की थी उस जवाने से आज तक उसके सरक्षण के लिए जील और इनका काफी अच्छा नूबव है पर तो इनकी जानकारी वी यह उन्हें चाहिए कि 50 साल जिन लोगों की सरकार रही उन्हें सिस्टम को कितने बुरी तरीके से डेमेज किया है किती बंदर बाट 50 सालों में होई है उसे मद्य पिर्देश की हालत मद्य पिर्देश को इसी का रह कारेकाल में की ने सेर को धी टुन ही किया वहक्रों में ने किर ृंक किया क्यों पीना बिनकर नई है और पॉस्त में दो अचुआ है पिरसिवार्वाग आप मैंने पीकिटेश है खिलोचना दॉख्ञाल उटकना अ इसम और हम आचनि को पैसे जमा करना था चुकि उनने तीस पार्किंगे शुरू की है और उसका पैसा वो जमा कर रहे हैं और चुकि उन पर उच्छित कारवाई भी हुई है बात रही चैतर की बगास की आप बोपाल में नर्वता लाइन आप मेरे बाट को देखिए नर्वता के कनेक्शन मेरे घर-घर में लगे हुए मेरे बाट में पानी की कोई सब्सक्राइब लगे नर्वता जवाल लाल नहरू अर्वन रिडियूर्वल मिशन योजना की नहीं हो आप तो आहम तो यह जानते है प्रस्ताव आपका है त बोपाल में मेरे स्वीर्वन में ला पाई सी हटल के माईर करें करी आपनी डिवाठी नहरू सुना हर नहरू नहरू जवाए में हुए चेमешьंदों प्रित्यारोप की राजनीती नहीं सहर के विकास के और आपको ले जाना चाहिए पचास साल के बिगड़े हुए धाचे को हम लोग बनाने का प्रयास कर रहे हैं और हमने कापी सुन्दर भोपाल मनाएं अगर हमारा भोपाल सुन्दर सुवच नहीं होता तो संबानी महापौर का देश के पिर्दान मंत्री उनका संबान नहीं करते आरे अपनी अपना प्रदान मंत्री एक बहुत देश का सर्वोच्पत होता है उसमें कोई वोनापाली नहीं होती और नंबर आया है तो आपके कौन सा इन वेटिव आवाड दे दिया किस इनुवेशन के करनी आवाड दिया है आप बता वो cycle track जिस तो धूल कारा जिस पर ठेले वाले ठेला रखके के ला बेच रहे उस cycling track को cycling में बोपाल को आवाड दे दिया वह तूट गया वह ड़क्त बना उसके नीचे गटर जा रह पर बहुपाल को बेस्ट अने विटी वहाट दे दिया यह कौन सा अपनी डपली अपना राग है यह अपनी डपली अपना राग नहीं है चुकि क्या हम लोगों ने सवाल यहां करों रुपे लगा दी लिए वहारे निश्चत रूप से आप देखिए कि भुपाल के अंदर व और बाबूलाल गॉर स्थानी शासन नंत्री थे उस सबाने में बाद में नगदी प्रशासन हो गया वह तो गर्व जी का mapping बना नहीं करा तो तो कहीं न कहीं जो एक दवाब की पोलिटिक्स है जिस तरह से राजनीती बदल रही है आज एडिस्मेंट की चल रही है उसकी वहें से सबके हाध बनें हुए है अधिकारी लोग जिस तरह से जो गुम्रा करते हैं जो बता देते हैं वही माननी यह आता है जब हम दूसरों के दिमाग से चलेंगे दूसरों की बाद मानेंगे अपना स्यम का विवेक हो देंगे आज तमाम अनुभबी लोग है निकलेगी वह बोपाल टाके से निकल के जो है वह वह बेराकर तक जाएगी वह पाइपलाइन कोंसी हो सकती है तो यह से तमाम लोग एसे तमाम अधिकारी है नगरनीय को यह अधिकारी है जनने बरसों काम किया हम उनकी जरूतनी प्रमस्ते हम नए जो भार से लोग आ गए हैं को रीवा से आ गया है को जवलपुर से आ गया जिनको भौपाल करना इतिहास माल मालूम उनको कहने पर चल रहे हैं और उनको सिर्फ भौपाल आने का मकसद स यहां पर आप देखिए तीन साथ दिन साल में चार बांच कमीशनर बदल गए अब यह से कैसे आप समझ सकते हैं वह पाल के विकास की आप बात कर सकते हैं यहां पर लंबे समय तक काम करें जब यह कुछ चीज समझ पाता है इतने मुसका ट्रांसर कर दिया ता है तो महिला यहां पर विकास के नाम पर जो है सिर्फ बात ही बात हो रही है और एडिस्मेंट हो रहा है और जिनको प्रिशासनिक अनुवाव है उनको नहीं बढ़ा जाता है उनको ट्रांसर कर दिया जाता है एक सवालों में अपको लिखता कि अब पैसा कुछ ज्यादा आ गया है कि अब हैं पर तुमाम लोग आते हैं चरने के लिए आते हैं मैं साथ कहना चाहूंगा और तमाम वर्ड विल्ड लैंक हो तमाम एंजी आपके मालूम है यह अर सरकार भी आपके सला के सब्सक्राइब यह थे लिए एक यह जैए तो अधिकारी ने उसके बावाजुद भी सर आपको निलगता कि मद्रदेश में इतना पैसा आ रहा है उसका सही इस्तमाल नहीं हो पारा आप पचास साल का इत्यास देखिए पंदरा वर्सों का देखिए अग प्रदर मंतिजी से अवाड लेत है महापउर जी की दूसरी नाले पे बैठे हुए कि बोपाल में इतने पैसे खरच करने के लागा देखिए मेरी अजीकारी सुनने रहे और देखिए लाला इदर आगया है क्या है बाइसाब कि जो सिच्टम 50 साल का है उसको 3 साल में तो दूस्त की या ना सकता हम अगर है सेर के विकास की बात तो सेर में विकास हुआ है आप हमारे प्रवास भी देख रहें ग्रीज भाई भी कंगरिस की वे भूपाल सेहर की बताएं कि ने पूपाल सेहर में ये काम किया यो इतयास है तो मैं भाषपाक साथनकाल पच्छीज उपलब्दीम मैं आपको बता सकता हूं आप राजा भोज सेतु देखिए स्मार्ट प सब्सक्राइब कर दो कांग्रेस का एक काम बताइए आप अपना इत्यासिक काम बताइए आपके सासंकाल का बोपाद में एक कांग्रेस का काम बताइए बस तो किसी दो पणा इए अपनी सासंकाल का बताइए आपके सासंकाल का का में पताइए आप तो पचास साल के आपके कांग्रेस की सासंकाल का बताइए कर दो लिए बोपाल सहर के लिए आपकी सरकार की एक क्लब अपता हिए आप उसको पेचाना जाई आप कर से चुबना जी सावरकर से तू किसके पही से समना सुनिया गांदी की गवर्मेंट थी मनमोन सिंग प्राण मंत्री थे उन्हें पैसे दिये आपको नरुदा के आच्छो परोड़ पर उन्हें पैसे दिया आपको आपको आप से तु क्यों नहीं बना पाए हम बनाएंगे के जाके पैसा तो हमारा ही है पैसा कहां से आया सुनी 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 में निर्मार रहें किया है जन्ता पार्टी की सरकार है नहीं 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 पार्टी जूट पार्टी की सरकार है तो आपके पार कुछ है नहीं नहीं के लिए जन्ता पर जाएगा प्रवाद से लास्ट के में आप से लूंगा बहुत हो चुकी है कि सिस्टम में कुछ सुधार की गुंजाइश आप देखते हैं या फिर कई नहीं करें दो आरोप है तो सिंडिकेट के आपस में मिले हुऊ है पक्ष और विपक्ष दूसरा कि सिस्टम जो है अधिकारियों के भरों से इतना ज्यादा हो गया कि जन्न प्रतिनिदी चाहकर भ अधिकारी लोग पखते हैं कि कलम नी ओए तो जो काम पूरम के पढ़े हैं बैद क을 जीके आत पूर्म हो सकती थि जहां कर घ्ड़ um क्या वजह आए फ myths आए जहकों कि आदिको गराए यह चार पर ब्ūसल्ती त्रहीं होता है और आफ जो पिछरी को तमाम को कलेटर को महापोर को तमाम लोग बैठना पड़ेगा और सबसे बढ़ी बात है कि कर संकलुष होना चाहिए से मैंने कहा कि गोर जी कहते हैं तो विआईईपी रोड बन गया तो तमाम चीज़ें हो गहीं जब तक आपको इस्चा शक्ति नहीं होगी जब तक आप य बहुत बहुत शुक्रें आप लोगों ने बेबाकी से अपनी बात रहें लेकिन अगर पूरे मद्यप्रदेश की में बात करें तो विकास तभी हो सकेगा जब भेदबाव ना हो घष्टाचार ना हो कमिशन खोड़ी ना हो और कहीं जो पैसा जब आता है तो तमाम जो बंदर कि तरच पर सभी लोग एक साथ हो जाते हैं लेकिन जन्ता जन्प्रतिनीदियों पर भरोसा करते हैं उनके कंदों पर बड़ी भारी जिमेदारी होती है तो अपनी आवास को मुखर करें अगर कहीं ब्रश्टाचार हो रहा है तो यह वो जन्प्रतिनीदी है जो उनके खिला अगर आप लोग ही उनको दे पाएंगे कि आप गलत के खिलाफ आवाज उठाएं तो जन्ता से भी हम अपील करेंगे कि जहां गलत हो रहा है उसके खिलाफ एक जुट हो क्योंकि यह देश हमारा है और शहर भी मारा फिलाल मुझे यानि अशुक्तोर्ष को दीज़े झाल झाल